हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमरे यूटूब चैनल मरीन वर्ल्ड में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पंजाब नेशनल बैंक से पर्शनल लोन कैसे लें और इसे जुरी इस सारे जानकारी में आप लोगों को आज की इस वीडियो में दूँगा दोस्तो वीडियो मागे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करना चाहूंगा कि दोस्तो पैसा ही हमारे लिए सबसे महत्पून है अगर हमारे पास पैसा नहीं है तो हमारे पास कुछ भी नहीं है दोस्तो ये कहबत तो आपने सुनी होगे कि पैसा सब कुछ नहीं होता लेकिन आपने ये भी सुना होगा कि पैसे के बिना भी कुछ नहीं होता दोस्तो हमें हर काम के लिए पैसो की जरूरत होती है पैसे की मदद से हम सब कुछ कर सकते हैं दोस्तो अगर आप हमारी आज की इस वीडियो को देख रहे हैं तो जरूर आपको पैसो की जरूरत होगी दोस्तो आज के समय में पैसे की जरूरत सब को होती है कोई भी बीना पैसों के नहीं रह सकता है इसे लिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे बैंक के बारे में बताऊंगा जो आपकी सारी परिसान ये दूर कर देगा दोस्तों जिस बैंक के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उस बैंक के बारे में आप पहले से ही बहुत कुछ जानते हैं दोस्तो इस बैंक का नाम पंजाब नेशनल बैंक है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि पंजाब नेशनल बैंक से पर्शनल लोन कितना मिलेगा पंजाब नेशनल बैंक से कितने दिनों के लिए लोन मिलेगा इस बैंक से किनकिन लोगों को लोन मिल सकता है पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के क्या-क्या फाइदे हैं इस बैंक से लोन लेने पर कौन-कौन से डॉकुमेंट्स की जरूत होगी इस पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने पर ब्याज की दर कितनी होगे और इस लोन के लिए कैसे अपलाई करें इन सबी बातों को आज की इस वीडियो में हम डेटेल से जानेंगे इसलिए इस वीडियो को अंतक जरू दखेगा तो चली दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि पंजाब नेशनल बैंक से किन-किन लोगों को लोन मिल सकता है तो दोस्तो मैं आप लोगों को बता दू कि पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए आपकी उम्र 21 साल से 58 सान के बीच होनी चाहिए और आप सैलरीड या सेल्फ इंप्लाइड होनी चाहिए यानि कि आपके पास कोई जॉब होनी चाहिए या फिर आपका खुद का कोई बिजनस होना चाहिए तभी आप पंजाब नेशनल बैंक से लोन ले सकते हैं दोस्तो आपके पास कम से कम दो साल से जॉब होनी चाहिए मतलब कि आपके जॉब में रहते हुए दो साल हो जाने चाहिए तभी आप पंजाब नेशनल बैंक से लोन के लिए आप अपलाई कर सकते हैं दोस्तो आपके हर महीने की कमाई 30,000 रुपे या फिर इससे ज़्यादा होनी चाहिए तभी आप लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं और दोस्तो पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए आपका सिविल स्कोर अचा होना चाहिए तभी आप आपको पंजाब नेशनल बैंक से लोन मिल सकता है दोस्तों बात करें पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए कौन कौन से डॉकुमेंट्स की जरूत होगी तो दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए आपकी ID प्रूफ की जरूत होगी आपकी address प्रूफ की जरूत होगी आपकी pen card की जरूत होगी आपके color, passport, size, photograph की जरूत होगी और इसके अलावा आपके income proof की जरूत होगी दोस्तों बात करें पंजाब National Bank से हमें कितना लोन मिल सकता है तो दोस्तों पंजाब National Bank से हमें 50,000 रुपे से लेकर 15,000 रुपे तक का लोन मिल सकता है इतना लोन हमारी जरूतों को पूरा करने के लिए काफी होता है दोस्तों बात करें पंजाब National Bank से हमें कितनी दिनों के लिए लोन मिल सकता है तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि पंजाब National Bank से हमें 12 महिनों से लेकर 60 महिनों के लिए लोन मिल सकता है यानि कि आपको एक साल से लेकर पांच साल के लिए लोन मिल सकता है दोस्तो इतना समय लोन चुकाने के लिए काफी होता है और बात करें पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने पर ब्याज की दर कितनी लगेगी तो दोस्तो पंजाब नेशनल बैंक से पर्शनल लोन लेने पर ब्याज की दर साड़े आठ परतिसत साला ना लग सकती है दोस्तों ये ब्याज की दर बदलती रहती है इसलिए आप लोन लेने से पहले एक बार बैंक के ओफिसियल से कंसल्ट कर लें और दोस्तों बात करें पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के क्या क्या फाइदे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छा खासा पर्शनल लोन मिल जाता है और लोन वापस करने का समय भी आपको काफी मिल जाता है और दोस्तों आपका लोन बहुत जल्दी अप्रूव हो जाता है और दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने पर आपको बहुती कम तरीके से आप apply कर सकते हैं पहला तो है आप online तरीके से आप apply कर सकते हैं और दूसरा तरीका है कि आप इसके लिए offline तरीके से apply कर सकते हैं दोस्तों बात करें पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने के लिए online तरीके से कैसे apply करें तो इसके लिए सबसे पहले आपको पंजाब न अफिसेल्स के दौरा ये वेरिफाइग किया जाएगा कि आप लोन के लिए इलिजिबल है या नहीं अगर आप लिजिबल होंगे तो लोन की अमौंट सीधे आपके अकॉडमेंट ट्रांसफर कर दी जाएगी और फिर आप लोन की अमौंट को अपनी तरीके से खर्च करने के स्वतंतर हैं और दोस्तों बात करें पंजाब नेशनल बैंक से आफलाइन तरीके से आप लोन के लिए कैसे अपलाई करें तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसके लिए पंजाब नेशनल बैंक की नजदी की ब्रांच में आपको जाना होगा इसके बाद आपको वहां पर ब क्या जाएगा कि आप लोन के लिए इलिजिबल है या नहीं अगर आप लोन के लिए इलिजिबल होंगे तो लोन की अमाउंट आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगे फिर आप अपने लोन की अमाउंट को अपने तरीके से खर्च करने के लिए सोतंतर हैं तो दोस् हैं अगले वीडियो में किसी अने टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद